पिसले कुछ दिनों से जो सबसे जादा मेरे पास request आ रही थी इस watch का review करने के लिए वो है Firebolt की एक नई smart watch जिसका नाम है Firebolt Ninja Calling Pro भाई, लास्ट जो पांचे वीडियो है उसमें तो भाई, इतने भर-भर के आप लोगों के comment आए कि review करो, review करो तो finally हमारा पास ये watch आ गई है, काफी time लगा इसको आने में, लेकिन आज की video में हम यहाँ पर इस watch की unboxing करेंगे, इसके features टेस्स करेंगे और मैं बता हूँगा कि ये watch आपको लेनी चाहिए अपि नहीं क्योंकि भाई, जैसे आपको पता है, Ninja Calling Pro तो calling feature है और इसका जो price है ना भाई, वो यहाँ पर 2000 रुपे के आसपास यहाँ पर रखा है, तो कैसी है watch भाई, 2000 रुपीज में, आज की video में हम इसके बारे में बात करेंगे तो स्टाट करते हैं इसके unboxing से, लेकिन video पसंद आए, तो video like करते हैं, 2000 राइक का target है, तो उसे जली से complete करना में और अगर आप इस चैनल पर नहीं हो, इस तरह की videos देखना चाहते हो, अगर आपने subscribe नहीं किया, तो subscribe कर लो तो यह रहा हमारा Firebolt Ninja Calling Pro का box, और जास आप देखते हो, watch कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगी, 1.69 inches का है, आपको जो display देखने को मिलता है, Bluetooth Calling के साथ आती है, और यहाँ पर इसके उपर इसके कुछ features बगारा भी लिखे हैं, जैसे होता है, 1.69 inches का HD display है, Bluetooth Calling आपको feature द और एक और box है, जिस पर Firebolt की branding है, तो इसको भी open कर लेते हैं, और यहाँ पर सबसे पहले बहुत सारे ऐसे cards हैं, तो यहाँ पर subscription plan, warranty information, तो यह आप सारी चीज आपढ़ सकते हो, उसके लाबा यहाँ पर एक user manual है, तो सारी information मैं आपको इस वीडियो में देदूँगा, उसके और साइड में रखते हैं, उसके लाबा यहाँ पर यहाँ पर एक charging cable देखने को मिलती है, यह magnetic charging cable है, पोग connector pin वाली, यह था इसके box के content, लेकिन अब आते है हमारी watch की तरफ, तो यह है Firebolt Ninja Calling Pro, इसके ओपर एक plastic wrapper लगा, तो वह मैं हटा देता हूँ, और देख सकते हो, इसके करेंगे, देखेंगे, लेकिन अगर मैं इसके design और build quality की बात करूँ, तो design यहाँ पर मैं सही है, जो price इसका उसके साब से काफी सही है, लेकिन जो build quality है, वो यहाँ पर काफी सही लग रहे है, उपर की तरफ जो यह फ्रेम है, यहाँ पर यह metal का है, पीछे की तरफ से polycarbonate है, तो heart rate sensor, SPO2 sensors, charging points है, और obviously एक calling smart watch है, तो यहाँ पर आपको इसका जो microphone देखने को मिल जाएगा, और जो speaker grill है, वो कुछ इस तरह से है, और यहाँ पर जो straps है, वो आपको silicon straps देखने को मिलते है, straps की quality हहाँ है, काफी soft है, और यह जो straps है, यहाँ पर यह replaceable straps है, तो किसी भी 20 mm वले straps से, आप इसको replace कर सकते हो, तो overall design और build quality, यहाँ पर जो इसका price है, दो हजार रुपे, उसके साब से यहाँ पर काफी सही है, lightweight smart watch है, इवन दो यहाँ पर जासे मता है, आपको metal की build quality मिलती है, उपर की तरफ, तो जल्दी से मैं इस watch को on कर लेता हूँ, इसके जो features है, उ आप करना है, और यहाँ पर आप दिख जाएगी firebolt 039, obviously मेरे पास यहाँ पर बहुत सारी firebolt की watches है, तो इस पर मैं tap कर देता हूँ, और obviously एक calling smart watch है, तो इहाँ पर दुबारा से भी एक बार pair पर tap करना होगा, ब्लुटूस से connect करने के लिए, और यहाँ पर calling का जो feature उसे यू यहाँ पर आपको LCD display देखने को मिलता है, जो resolution है, वो यहाँ पर है 240 by 280 pixel, तो प्राइस के हिसाब से यहाँ पर जो display है, वो मैं बलूगा की सही है, इसके features की बात करें, तो इस आप दिखते हो, default watch face कुछ इस तरह से है, अगर आप लगा सकते हो, लेकिन अगर आपको चेंज क काफी बड़ी सी एक library है, लेकिन अगर आपको अपनी कोई photo लगानी है, तो वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हो, कुछ customization की option आपको यहाँ पर दिख जाएंगे, उसके बागी features की बात करो, तो नीचे से उपर की तरह स्वाइब करने पर यहाँ पर notification पैनल है, उपर से और आउटओर में आपको कोई problem नहीं होगी, उसके लाब यहाँ पर battery saving का option है, तो यहाँ पर इसको इनेबल करने के बाद, आपकी वाइब्रेशन है, वो यहाँ पर disable कर देता है, जो screen की ब्रैटने से उसे कम कर देगा, तो बैटरी बच जाएगी, उसके लाब यहाँ पर menu क कुछ options है, तो अलग-अलग यहाँ पर style है, menu के वो आप यहाँ पर देख सकते हो, बहुत सारे आपको यहाँ पर options दिये है, menu style के, तो हम honeycomb style ही रखते है अभी, और देख सकते हो, जो menu style है, वो कुछ इस तरह से, और काफी यार, smooth यहाँ पर touch response है, हमेशा की तरह fireboard की watches में, उसके बाद, obviously calling smart watch है, तो calling का feature आप यहाँ से enable, disable कर सकते हो, और last option है, हाँ अपर setting का लेकिन इसको आगे देखेंगे, इसके बाद, home screen पर काड़ करोगे, तो यहाँ पर short cut cards है, तो सबस्वाल है, activity का option है, जहाँ पर आपने steps कितने count किये, calorie कितनी burn करी, और जो भी activity की information है, व और यहाँ पर जो speaker's का volume है, वो आगे हम चेक करेंगे, उसके बाद, next swipe करेंगे, तो आपकी जो sleep tracking का option है, और last night की sleep है, आप यहाँ पर देख पाओगे, और swipe करने पर आपको थोड़ी और detail मिल जाएगी, यहाँ पर आपको हाटट का option दियावा है, तो जब मैं इसको पहनू कर देता हूँ, उसके लावा next song पर जा सकते हो, previous song पर जा सकते हो, और यहाँ पर आप जो volume है, उसको increase, decrease कर सकते हो, तो यह feature भी है, वो भी काफी अच्छे से काम कर रहा है, उसके लावा next swipe करेंगे, तो यहाँ पर weather, sunrise, sunset, और swipe करने पर आपको next few days का focus भी आपको दिख जाए डिख जाते हैं, तो यहाँ पर आपको BP का option दिया है, तो हमने इसको add कर लिया है, और यहाँ पर उसके बाद SPO2 का option है, तो यहाँ से बाएड कर सकते हो, उसके लावा इहाँ पर ट्रेनिंग का option है, और उसके बाद यहाँ पर messages का option है, तो यह निए, नोटीफिकेशन भी आ लगा सकते हो, stopwatch आपको यहां पर दीवी है, और last में आपर calculator है, तो यह सही है, students लगारा के लिए, तो बहुत सारे आपको यहां पर shortcut cards आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन अगर आप चाहते हो कि कोई shortcut card आपको नहीं चाहिए, तो किसी भी shortcut card पर आपको tap करना है, hold करना ह और यहां पर आप उसको remove कर सकते हो, उसके लावा home screen पर आप right से left की तरह swipe करते हो, तो recent जो आपने apps यूज करी हैं, तो यहां पर आपको दिख जाएंगी, उसके लावा अगर आप Google Assistant Siri यूज करते हो, तो यहां पर आप टाप कर सकते हो, how's the weather right now, लेकिन यहां पर जो भी information आपको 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 आपक में आपको 120 के गरीब आपको sports mode देखने को मिलते हैं और देख सकते हो आप आप बहुत सार आपको sports mode मिलेंगे सारे तो मैं इस वीडियो में नहीं बता हुआ लेकिन किसी को भी अगर आपको चालू करना तो इस पर tap कर दो यहां पर आपकी activity वो चालू हो जाएगी और यहां प काउंड़ाउन, alarm, stopwatch और फीमिल के नहीं पर मेंस्टर साइकल ट्रैकिंग का option है, flash light आपको यहां पर दिया हुआ है, find phone का option है और games भी आपको यहां देखने को मिलती है तो inbuilt कुछ games है और यहां पर आपको 3-4 के करीब जो inbuilt game मिल जाएगी तो सही है यहां पर आप इससे time pass कर सकते हो, उसके बाद यहां पर calculator का option है और other में यहां पर obviously इसकी setting के कुछ options है, तो display का option है, तो display में यहां पर आप जो brightness है, auto sleep, watch faces यहां से भी change कर सकते हो, menu style, quick view का option आपको दिया हुआ है, उसके बाद यहां पर call alert, तो यहां पर vibration की intensity या फिर जो ring या फिर vibration जो भी आप mode select करना चाहते हो, यहां से कर सकते हो, उसके बाद यहां पर D&D mode, low power mode, phone on, bluetooth reset, system, तो system में जाएंगे, तो यहां पर reset, power off, reset का option है, और last में about का option है, तो overall दोस्तों, यह तो बात हुए, firebolt ninja calling pro के features के बारे में, features wise definitely यहां पर आपको सारे features देखने को मिलते हैं, जितने जो आपको 4-5,000 वाली जो firebolt watches में मिलते हैं, यहां पर भी आपको सारे features मिलेंगे, लेकिन इसके लावा यहां पर UI बी काफी smooth है, और obviously इसमें आपको calling feature दिया है, तो जिसको आगे चेक करेंगे, तब जल्दी से मैं पहन लेता हूँ, heart rate sensor, SPO2 sensor, और calling का जो feature है, इसको यहां पर check out कर ल इसको मेजर कर लेते हैं, यहां पर इसे मेरा जो heart rate बता है, 84 beats per minute, और मैंने यहां पर एक oximeter लगाया है, और यहां पर दिखा रहा है, 86 beats per minute, तो काफी similar सी आपको यहां पर readings देखने को मिलती है, जासा आप देशकते हो, इसको आपको SPO2 का feature भी दिया है, तो उसको भी check कर लेते हैं, और यहां पर यहां पर यह जो मेरे ब्लड में oxygen का लेवल यहां पर मेजर करेगा, लेकिन हर बार की तरह बोलता हूं, यह जो बोच इस रहती है, कोई medical equipment नहीं है, आप सरफ इनको idea लेने के लिए यूज करो, और यहां पर इसने मेरा जो blood में oxygen का लेवल बता है, 98% और यहां पर यहां पर दिखा रहा है, 97% तो यहां पर भी जो रीडिंग्स हैं, वो काफी हद तक क्लोज हैं, उसके बाद ओविसले इसमें आपको यहां पर ब्लड प्रेशर है, आप यहां पर measure कर सकते हो, लेकिन वहां पर इस तीज पर रिलाय नहीं करता हूं, क्योंकि मेरे पास यहां पर office में कोई यहां पर medical equipment नहीं पड़ा, जिससे मैं इसको compare कर पाऊं, और यहां पर इसे मेरा BP के लावल बता है, वो बता है 120 by 75, लेकिन इसके लावा इसको एक बार टेबल पर रखके भी चेक कर लेते हैं, कि टेबल पर रखके यहां पर हार टेट या फिर बात करो, तो call आने पर कुछ इस तरह से notification मिलती है, obviously यहां पर जो watch है हमारी ring कर रहे है, लेकिन यहां पर caller का नाम आ रहा है, call आप यहां पर उठा सकते हो, call कार सकते हो, तो मैं यहां पर call है उठा लेता हूं, और call उठाने के बाद भी यहां पर जैसा में देखा, कुछ options आपको देखने को मिलते हैं, तो यहां पर call है, उसे mute कर सकते हो, जो यह जो call है, अपने phone पर transfer कर सकते हो, या फिर phone से watch पर transfer कर सकते हो, उसके लाब आप जो volume है, उसको इहां पर increase, decrease कर सकते हो, और call काट सकते हो, उसके लाबाद SMS notification की बात करूँ तो वो आपको कुछ इस तर सकते हो, जो speaker का volume है, वो काफी loud है, और यहां पर आप indoor और outdoor दोनों में इसको अराम से use कर सकते हो, लेकिन अकर मैं की quality की बात करूँ तो वो मैं आपको सुना देता हो, तो अभी जो आप सुन रहे हो, मेरे scholar mic से सुन रहे हो, जैसा आप सुन सकते हो, तो अब मैं इसका माइक कैसे एक बार switch कर देता हो, तो अब जो वाज आप सुन रहे हो, वो सुन रहे हो, यहां पर firebolt ninja calling pro के microphone से, और usually हम जब calling के बात करते हैं, तो इसी तरह से बात करते हैं, और जैसा आप सुन सकते हो, यहां पर mic की quality है, वो काफी decent है, तो अराम से आप इस पर indoor या आउट्डोल म और definitely भाई, अगर इसका price 2000 रहता है, जो इसका launch price है, तो मुझे लगता है कि यह जो watch है under 2000 रुपी, सबसे best calling smart watch है, जो आप इस time पर buy कर सकते हो, यहां पर बिल्ड क्वालिटी काफी सही मिल रही है, इवन lightweight भी है, यहां पर जो UI है, वो काफी smooth है, calling का feature है, जैसे आपने आप वो काफी अच्छे से काम कर रहा है, तो मुझे लगता है कि 2000 रुपे में आप यह जो calling watch है, definitely इसे check out कर सकते हो, तो आपको कैसी लगी है, fireboard ninja calling pro, यह आप मुझे comment करके बता, और अगर आपने इस watch को खरीदना होगा, मैंने इसका link है नीचे description दिया, आप जाकर check out कर सकते हो, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए, तो वीडियो लाइक कर देना, 2000 लाइक का टार्गेट है, तो उसे जल्दी से complete करना है, और अगर आप इस चैनल पर नहीं हो, इस तरह की वीडियोज देखना चाहते हो, तो इस चानल को subscribe कर लेए, तो मिलते हैं इसी तरह की एक औ